बिजली के मामले में कहना है कि यह पुंजी प्रस्त जहें निती अक्तियार किया रहा है और लगतार बिजली में लगतार दर भढ़ायक हैं, महंगी किया जा रहा है साथ साज जन वित्ण परनाली के जो दुकान है उसमें सस्ते तर पर गरीबों को आप आज महय करते हैं तो बिजली मुपत क्यों नहीं दे सकते हैं इसलिए उनको आज आर्थी किसिती नहीं है महंगाई के दोर में इसे तमाम लोगों को बिजली मुप किया जाए गरीब लोगों को और बड़े पैमाने पर गरामीनी इलाके में सहरी इलाके में फरजी बिल गरीबों को घर में आ रहा है एक एक लाक रुपय से लेकर के सवा ल इली सर आप से महोते हुई हैं उनके परित पड़िवारों को मुआपजा देने की मांग कर रहे हैं और साथ साथ देख रहे हाई टेंसन तार खेतों से गुजर रहा है जहां पर आज उनको खेत मालिकों कुछ मिलता नहीं है लेकिन पूरे बिहार में उनके खेत से जहें परिमेंटर वाले में कहना की इनको हटाए जाए यह अतिरिक दे रहा है जितना उर्जा खपता है उससे ज्यादा पैसा बसू ले जाते हैं उसलिए ठीक नहीं है उसको नए सिरे से हम सरकार में सामिल है मजबते और सरकार के आइना दिखा रहे हैं यह नीती गलत है और प्रीपेड मीटर को लेकर और खास तोर पर अब जो जिस तरीके से गरीबों को राशन दिया जाता है जन्वित्रन प्रनाली के माध्यम से तो वैसी ही बिवस्था अब बिजली में भी की जानी चाहिए ताकि जो गरीब दोग हैं उनको रहत और रियायत मिल सके और खास तोर पर जो बिजली का भी समझ चाहें लगतार उत्पन अव죠 और ऐसे में बिजली बिल को कम कैसे किया जाए बिजली का बिल कम कैसे आए इसको लेकर अपनी ही सरकार के खिलाप सरक पर उत्रे हैं अपनी ही सरकार के खिलाप सतन के बाहर परदसन कर रहे हैं और इसको लेकर सरकार को अब जल्द से जल्द कोई ने कोई फैसला लेना चाहिए अगर ये वीडियो पसंद आई और रुवा बिहार के राजनी और बिहारियत से सरोकार रखे नी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ले अगर रुवा पत्रकाजिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहता ने तो जौइन बटन दबा दी पेटियम नंबर नोटकली 9386816700 धन्यवाद